अस्राम लेकूम मैं इसल्फ महमा सब्दोल्ला उम्मीद करतों सब खेरिया से होंगे आज का हमारा लेक्ट्यर बिल्स के उपर है difference between inland will and foreign will आज हम इनका difference देखेंगे inland will क्या है और foreign will क्या है सबसे पहले देखेंगे inland will को inland will inland will are drawn in a country upon person living in the same country is called inland will अच्छा उसके बाद देखती हैं आगे हमारे पास foreign bill, foreign bill क्या चीज़ है foreign bills are drawn in one country and accepted and paid in another country is called foreign bill तो अब हम इसको detail के साथ देखेंगे inland will क्या है inland bill are drawn in a country upon person क्या upon person living in the same country same country में रहते हूं मतलब detail के साथ अच्छा inland bill को अगर हम उर्दू में देखेंगे तो इसको कहते हैं मुलकी हुंडी अच्छा inland bill ये एक ऐसा बिल है जो जिस मुलक में मुरतब हो उस मुलक में वाजबल अदा हो सिंपल वर्डे में समझे मतलब देने वाला और लेने वाला एक ही कंट्री से बिलांग करते हूं उसको हम कहते हैं inland bill उसके बाद है foreign bill foreign bills are drawn in one country and accepted and paid and in another country is called foreign bill foreign bill को अर्दू में कहते हैं गैर मुलकी हुंडी अच्छा ये एक ऐसा बिल है जिस में रतब कुनिदा और रतब एलिया दो मुक्तलिफ मुमालिक के रहने वाले हूं मतलब एक जो मतलब ऐसे समझे हैं रकम सेंड करने वाला है वो एक मुलक में हो एक कंट्री में हो जो रकम रसीव करने वाला है वो दूसरे कंट्री से हो मतलब इन दोनों का मुक्तलिफ कंट्री से होना लाजमी है फरन बिल में इन लेंड बिल में दोनों का एक कंट्री में होना लाजमी है और फरन बिल का दोनों का डिफिरेंट कंट्री में होना लाजम यह मतलब रकम कर रहे हैं वो एक कंट्री यौ यौ रकम सेंड का रहे है हो तूसरी कंट्री से हो वो गैठी लोग उलत नहीं है न barbarALLY कि हमें इस लेक्षिक हैं